वेलकम और वेलकम बैक दोस्तों एक बाफिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर जहां आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ बेहदी अमेजिंग वहीकल तो इतने जादो आसम है कि आप इन्हें देखकर सच मुझ शौक्त हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस बेहद अमेजिंग वीडियो को लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है एटीबी डिजाइन वाली जमीन और पानी पर चलने वाली गाड़ी है लंबाई में ये गाड़ी 6.3 मीटर की है और चोड़ाई में ये 2.5 मीटर की होती है शामन 8x8 हर प्रकार की जमीन, पानी और बरफ की वादियों में आराम से चल सकती है आमतार पर ये गाड़ी 2 मोडल में आती है एक टूरिस्ट मोडल और एक हंटर मोडल दोनों मोडल में बस यही फर्क होता है कि टूरिस्ट मोडल में सीट बैल्ट वाली 3 अलग-अलग सीट होती है साथ ही इसमें 146 हर्स पावर के साथ 6 गुना गती बढ़ाने की पावर मिल जाती है शामन में पैटरोल की परफॉमेंस बहुत ही जबरदस है जो की हर 100 क्लोमीटर पर 25 लीटर पैटरोल खर्च करती है जबकि इसके टैंक में 260 लीटर पैटरोल भरा जा सकता है शामन पर आप 75 क्लोमीटर परती घंटे की स्पीड से सवारी कर सकते हैं और पानी में होते हुए इसकी स्पीड 10 क्लोमीटर परती घंटा की हो जाती है तो दोस्तो चाहे जमीन हो या पानी ये गाड़ी अपनी बेस्ट परफॉमेंस देने से नहीं चुकती और इसमें सुकून के साथ 12 लोग सवार हो सकते हैं जिसकी कीमत 1.5 करोड रुपे से स्टार्ट होती है दोस्तो एक्जियोन विंडोलेस जेट एक फ्रेंच कंपनी का डिजाइन क्या हुआ एक आधोनिक और बेहद ही एडवांस जेट है इसके फीचर में इसकी जबर्दस आरपार देखे जाने वाली रूप और वॉल्स मौजूद होती हैं जिनकी मदद से पूरी तरह से विमान के बाहर देखा जा सकता है जिसमें बैट कर सवारी करने पर आपको ऐसा लगेगा मानों की आप आसमान में ही उड़ रहे हो इस विमान का डिजाइन कुछ ऐसे है कि इसके बाहर लगे कैमरों से 360 डिगरी में चारों तरफ की तस्वीरे ली जाती हैं और फिर यही तस्वीरे जहास के अंदर बैठे हुए हर पैसेंजर को बराबर एंगल्स में दिखाई पड़ती हैं और विमान का सफर एक बेहद ही अनोखा और अंदेखा अनुभाव देता है वैसे यह जहास अभी तक मार्केट में नहीं आया और यह सिर्फ एक imagination ही है लेकिन हम अंदाजा लगा सकते हैं कि जब भी यह विमान मार्केट में आएगा जरूर यह मार्केट में धमा का मचा देगा नेक्स्ट इस एरोस क्राफ्ट दोस्तो एरोस क्राफ्ट को कैलिफोनिया की एक एरलेंड कमपनी वर्ल्ड वाइड एरोस कॉर्परेशन ने डिजाइन किया है जो की एक हवाई जहाज और एर शिप का एक दिलकश मिलाब है इस कोशिश के नतीजे में 79 मीटर उचाज जाहर सामने आया है जो एलुमीनियम और कारवन फाइबर को मिला कर बनाया गया है ये एर क्राफ्ट पांसो टन जितना भारी सामान भी उठा सकता है और इसके बारे में ऐसी आशा की जा रही है कि ये फ्यूचर में लार्ज स्केल के लोगों को लाने लेज़ाने के लिए इस्तमाल होने वाला है एरोस क्राफ्ट के काम करने का तरीका कुछ इस तरह है कि जब इसके टैंक से हीलियम छोड़ी जाती है तो वो आसपास की मौजूद हवा को ढकेलती है और इस कारण से एरोस क्राफ्ट हवा में उरने लगता है और जब एरोस क्राफ्ट को लेंड कराना होता है तो हीलियम गेस को वापस टैंक में खीच लिया जाता है नेक्स्ट इस मैवरिक फ्लाइंग कार दोस्तो मैवरिक एक बग्गी और पेराग्लाइडर का जीता जागता एक्जामपल है जो वजन में साड़े 400 केजी की होती है और ये अपने साथ 300 केजी जितना वजन उड़ा सकती है हाइटेक ने इस फ्लाइंग वहीकल को एक्स्ट्रीम कंडिशन्स के लिए डिजाइन किया है मैवरिक के इस उड़न खटोले में 140 सौर्स पावर 3.9 सेकिंद्स में 0-60 MPS जाने की शमता और 140 KPS जैसी टॉप स्टीड की खूब या शामिल है इसका गैस सिस्टम बिलकुल ही अनोखा है और साथ में इसका नैविगेशनल सिस्टम अंचान इलाकों में उन्हें पार करने के लिए बेहत मददगार है मैवरिक ने रेस्क्यू और एमिजर्णसी के कार्रयों में अपने आप को एक बहतरीन गारी साबित किया है और आप इसे 90,000 डॉलर में शुरू होने वाली कीमत में खरीच सकते नेक्ट इस बरलेक दोस्तो बरलेक जमीन और पानी पर चलने वाली छे पहियों की गारी है कार्टर भाशा में इस गारी का नाम हुजक रखा गया था जिसका मतलब होता है बेगहर होना बरलेक एक बगतर बन गारी है और इसे एलेक्सी मेकरोब ने जमीन पर नए अंदाद से चलने के लिए बनाया है बरलेक वही कल कई प्रकार की जमीनों को चीरता हुआ निकलता है और पानी में भी ये गारी जबरदस चलती है लंबाई में भी ये गारी 7.5 मीटर की होती है उचाए में 3.5 मीटर और चौडाए में 2.8 मीटर होती है इसके टायर्स 2.7 मीटर उचे होते हैं इसके अलावा मजबूती के लिए इस गारी को अलुमीनियम से बनाया गया है कुल मिलाकर ये हर तरह की जमीन पर चलाने के लिए एक बहतरीन गारी है तो दोस्तों ये थी कुछ बेहद ही आसम वहीकल आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा और साथे साथ वीडियो पसंद नए हो तो वीडियो को लाइक करें जादे से जादे शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूल